Hello student, this is Abhishek Pandey, your agriculture mentor, और आपका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल पे जिसका नाम है Agripoo. तो आज के हम लोग इस वीडियो में इंट्रोडक्टरी Agroforestry का यूनिट थ्री पार्ट टू पढ़ने वाले हैं, जिसमें हम लोग पार्ट, पार्ट वन में हम लोग ये पढ़े कि नेशनल फॉरेस्ट जो पॉलिसी है वो कब आई थी, कब सबसे पहले उसकी शुरुआत हुई थी, eighteen ninety eight, sorry eighteen forty eight में हुई थी। ठीक है, इसको मैं दिखा देता हूँ आपको। ठीक है, तो जो फॉरेस्ट पॉलिसी की शुरुआत हुई थी 1855, कब हुई थी? 1855 में हुई थी। ठीक है, उसके बाद हम लोग 1894 के बारे में पढ़े थे, इस इनके क्या प्रॉन्स थे, क्या क्रॉन्स थे, क्या खूबियाँ थी और क्या क्या ड्रॉबैक थे, वो सारी चीज़ें हम लोग कवर कर चुके हैं। तो आज के हम लोग इस वीडियो में National Forest Policy जो 1952 में आई थी, हमारा देश आज़ाद होने के बाद तुरंत जो इम्प्लीमेंट हुआ था, उसके बारे में हम लोग पढ़ने वाले हैं इस वीडियो में। ठीक है, तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो the first forest policy of 1894 was revised in 1952। तो जो फर्स्ट फॉरेस्ट पॉलिसी जो 1894 में आई थी उसको रिवाइज किया गया 1952 में on the basis of six dominant needs of the country. ठीक है, तो छः बेसिक नीड्स थे, उसके आधार पे क्या किया गया, फॉरेस्ट को क्लासिफाइड किया गया, उनको उसको बांटा गया। Balance and complementary land use, तो बैलेंस होना चाहिए और कॉम्प्लीमेंट्री लैंड यूज़ होना चाहिए। बैलेंस और कॉम्प्लीमेंट्री लैंड यूज़ का मतलब यहाँ ये है कि जितना, आ, जितने पे लोग रह रहे हैं, जितने एरिया में लोग रह रहे हैं, उतने ही एरिया का हम फॉरेस्ट बनाएंगे, मतलब 50-50 का रेशियो लेंगे। या फॉरेस्ट पॉलिसी में ये बोला गया कि मिनिमम किसी भी कंट्री में 33% तो फॉरेस्ट होना चाहिए। ठीक है, तो denudation in the catchment areas, denudation in the catchment area का मतलब ये है, कैचमेंट एरिया मतलब जहाँ हम बारिश के पानी को स्टोर करते हैं, जो चल तालाब होते हैं, पोखरे होते हैं, वो सब चीज़ें, तो उनकी शुरुआत की गई। अगला है stabilising tree land for wherever possible, जहाँ कहीं भी मतलब जहाँ भी आपको एरियाज में दिख रहा है, खाली जगह दिख रही है जहाँ की आप क्या कर सकते हैं, वहाँ पेड़ लगा सकते हैं, तो आप वहाँ लगाइए। ठीक है, तो ये था एक। Allow the supplies, allow the supplies of grazing small wood and fuel wood. कहने का मतलब यहाँ यही है कि ज़्यादा से ज़्यादा Allow the supply of grazing, मतलब जो फॉरेस्ट है जहाँ हम पेड़ लगा रहे हैं वहाँ हम पशुओं को भी चराने ले जाएंगे, क्योंकि उनके आसपास जो भी घास और हर्ब्स हैं और कुछ वीड्स हैं उन उसको उस पशु के द्वारा उसको खा लिया जाएगा और वो जहाँ हमेशा क्लीन रहेगी, ठीक है। तो ये भी होगा। और वहाँ से हमको फॉरेस्ट से जो भी हमको क्या मिलेंगे, रिसोर्सेज मिलेंगे, जैसे कि फायरवुड मिलेगा, उसका हम इस्तेमाल कर सकते हैं एज ए ईंधन, ठीक है। क्योंकि 1952 की बात है तो उतना देश टेक्नोलॉजी के मामले में आगे नहीं बढ़ा था, इंडक्शन और ये सब इंडक्शन जो था और गैस है, तो वो सारी चीज़ें उतना क्रेज़ में नहीं थी, ना लोगों के पास था। तो ये सब चीज़ें हम फॉरेस्ट से ही जो अपने ईंधन था, लकड़ी था, वो लेकर आते थे और उससे हम अपने घर में चूल्हा जलाते थे, ठीक है। Checking soil erosion by the soil conservation and water conservation, तो ये भी एक इसमें बहुत इम्पॉर्टेंट एस्पेक्ट था कि हम ज़्यादा से ज़्यादा सॉइल इरोजन को क्या करें, उसको रिड्यूस कर पाएँ, उसको रोक पाएँ। और हम ये कैसे रोक पाएंगे, जब हम सॉइल को कंजर्व करेंगे, soil conservation and water conservation, हम पानी को बचाएंगे और सॉइल को बचाएंगे तभी हम सॉइल कंजर्वेशन और सॉइल इरोजन को रोक पाएंगे। Fulfilment of revenue needs, sustainable supply of timber and forest produces. तो जो भी रिवेन्यू नीड्स है, जैसे कि सस्टेनेबल सप्लाई करते रहेंगे टिम्बर का और फॉरेस्ट प्रोड्यूसर्स का, जिससे कि हमारे आगे आने वाली पीढ़ी में भी उसका इस्तेमाल किया जा सके। ऐसा नहीं कि हम बहुत ज़्यादा यूज़ कर लिए और आगे आने आगे आने वाली पीढ़ी के लिए कुछ बचा ही नहीं। तो हमको इस तरीके से ग्रोथ करना है जिससे कि हम फ्यूचर में जो हमारी जनरेशन आने वाली है वो भी उस चीज़ का आ, उस उस चीज़ का आ, मतलब यूटिलाइजेशन कर सके, ठीक है। Now moving to the next slide. Functional classification of forest में देखिए बांटा गया, तो इसमें आता है पहला प्रोटेक्शन फॉरेस्ट। प्रोटेक्शन फॉरेस्ट का मतलब फिजिकल क्लाइमेट कंसिडरेशन, ऐसे फॉरेस्ट जिसमें कि हम अपने आप को प्रोटेक्ट करते हैं, ठीक है। जैसे कि अगर हम वो फॉरेस्ट लगाते हैं जिससे कि हमारे आसपास का पूरा जो इन्वायरमेंट है वो रेगुलेट हो पाए, वो कंट्रोल हो पाए। जैसे आप लोग देखे होंगे आपके घर के आसपास क्या होगा, एक पूरा इलाका होगा जिसमें खूब पेड़ ही पेड़ होंगे, जिसे हम नगर वन और बाकी नामों से जानते हैं। जैसे कि अगर हम India, हम बनारस की बात करें तो बनारस में जैसे डीएम ऑफिस के आसपास पूरा इलाका, वहाँ पेड़ ही पेड़ है, ठीक है। हमारे घर के आसपास जहाँ मेरा बड़ा लालपुर घर है उसके बगल में मिलिट्री पूरा फार्म है जहाँ मिलिट्री लोग वो करते हैं। और भी है कैंटोनमेंट एरियाज़ है, वहाँ बहुत ज़्यादा फॉरेस्ट और पेड़ आपको देखने को मिलेंगे। और मेरे घर के साइड एक म्यूज़ियम है, उसके पीछे पूरा नगर वन है, ठीक है। तो ये पूरा इलाका क्या है, ये पूरे मतलब अगर हम बड़ा लालपुर की बात करें, ठीक है, तो यहाँ का पूरे इन्वायरमेंट को कौन कंट्रोल कर रहा है, ये जो आसपास इतने ढेर सारे पेड़ लगे हैं, जिसके कारण यहाँ का टेम्परेचर हमेशा नॉर्मल होता है, ठीक है। National forest defence and communication industry के तौर पे इस्तेमाल किया जाता है। डिफेंस में जैसे कि जो जंगलों में जो ट्रेनिंग होती है उसका आ, होता है, और कम्युनिकेशन के बेसिस पे इस्तेमाल किया जाता है। और इंडस्ट्री फॉरेस्ट से रिलेटेड जो इंडस्ट्रीज़ होती हैं उनको एज उस पर नेशनल इंस्टीट्यूशन का कंट्रोल होता है, वो रेगुलेट करते रहते हैं। विलेज फॉरेस्ट लोकल रिक्वायरमेंट, ऐसे फॉरेस्ट जिनको विलेज लेवल पे बनाया जाता है, छोटे एरियाज़ में होते हैं ये, और वो एक पर्टिकुलर विलेज के जो भी उनकी डिमांड है उसको वो फुलफिल करता है वो फॉरेस्ट। और ट्री लैंड मतलब पब्लिक यूज़, आप जैसे हाईवे पे जाते होंगे तो आप देखेंगे कि बीच में जो हाईवे का डिवाइडर होता है उस पर पेड़ लगे होते हैं, छोटे-छोटे ही पेड़ लगे रहते हैं लेकिन लगे रहते हैं। ये क्या करते हैं, ये राहगीर जो है रास्ते पे जो जा रहा है उसको छाया प्रदान करते हैं। तो ये एक अच्छा पहल है जिसके कारण आप गाँव में भी देखे होंगे सड़क के किनारे किनारे पेड़ लगा रहता है। और दूसरी चीज़ ये भी है कि कभी किसी का ब्रेक व्रेक फेल हो जाता है तो उस पेड़ पे जाके अपनी गाड़ी को लड़ा देता है, जिसके कारण वो बच पाता है और एक्सीडेंट से भी बच जाता है। तो ये सारे भी तरीके हैं, trees land, village forest, national forest and protection forest. ये कुछ फंक्शनल क्लासिफिकेशन थे फॉरेस्ट के। वैसे हम लोग फॉरेस्ट के क्लासिफिकेशन बहुत पढ़े हैं। कुछ साइलेंट फीचर्स की बात करेंगे कि इसकी क्या खासियत थी 1952 National Forest Policy की। तो stabilising tree lands public and ensuring increasing supplies of grazing, small wood for agriculture implement, sustainable supply of timber, defence, communication and industry. बात सही है। ये क्या किया, इसका मेन फोकस था कि ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ लगाया जाए और उस जंगल में जो एनिमल्स हैं उनकी ग्रेजिंग की संख्या बढ़ाई जाए, जिसके कारण जो सॉइल इरोजन है और जो कुछ वीडी प्लांट है उनको हम वहाँ से ख़त्म कर पाए। दूसरी तरफ जो फॉरेस्ट में जो भी हमको टिम्बर्स मिल रहे हैं उनका हम अच्छी तरीके से यूटिलाइजेशन कर पाएँ और उससे हम क्या करें कि जो भी agriculture रिलेटेड इम्प्लीमेंट है, जैसे कि आप प्लाऊ है, डिस्क प्लाऊ है, हैरो है, कल्टीवेटर है, उसको हम बना पाएँ, ठीक है। और सस्टेनेबल agriculture की तरफ सस्टेनेबल तरीके से हम ग्रोथ करें, जिससे कि हमारे आगे आने वाली जो पीढ़ी है उसका भी वो फ़ायदा उठा सके, जो कि आ, आज के डेट में जैसे कि हम डिफेंस, कम्युनिकेशन और इंडस्ट्री में मतलब फॉरेस्ट रिलेटेड इंडस्ट्री में ये काम करते हैं।
Considering the problem of shifting cultivation, इसके क्या हुआ कि uh, हम अपनी शिफ्टिंग कल्टीवेशन की जो प्रॉब्लम थी उस पर फोकस किए हुए थे कि शिफ्टिंग कल्टीवेशन क्या था, स्लैश एंड बर्न कल्टीवेशन, जिसे हम झूम कल्टीवेशन भी कहते हैं। इसमें क्या था, एक लार्ज अमाउंट में हम पेड़ को काटते हैं, उसको जला देते हैं और वहाँ हम खेती करते हैं। उसके बाद जब हम वहाँ खेती कर लेते हैं फिर हम नेक्स्ट एरिया के पेड़ को काटते हैं और वहाँ हम खेती करते हैं। तो स्लैश एंड बर्न, पहले काटो फिर उसको जला दो, फिर उस एरिया में खेती करो, फिर आगे बढ़ो। तो ये जो प्रक्रिया थी स्लैश एंड बर्न कल्टीवेशन की, ये ज़्यादातर आपके जो नॉर्दर्न ईस्ट रीजन था, जैसे कि म्यांमार है और सिक्किम है, मेघालय है, त्रिपुरा है, तो ये सारे एरियाज में ज़्यादा देखने को मिलता है। Focus on forest research and training, हाँ, इसका 1952 में ये सबसे इम्पोर्टेंट है कि फॉरेस्ट रिसर्च एंड ट्रेनिंग पे ये फोकस किए। किस पे फोकस किए? फॉरेस्ट रिसर्च एंड ट्रेनिंग पे, ठीक है। तो ये लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आप लोग देख लीजिएगा, ठीक है। आगे चलते हैं। Importance to wild life management, क्योंकि फॉरेस्ट रहेगा तो हम उसमें क्या करेंगे, वाइल्ड लाइफ जो भी हमारे स्पीसीज़ हैं उनका हम क्या कर पाएंगे, उनके हम पॉपुलेशन को मेंटेन कर पाएंगे, ग्रोथ कर पाएंगे, क्योंकि हम उनको रेगुलर तौर पे हम उनको मॉनिटरिंग कर रहे हैं, ठीक है। Sustain yield of forest management, हाँ, जो भी यील्ड आएगी वो सस्टेन होगी। मतलब सस्टेन्ड होने का मतलब क्या है कि फॉरेस्ट मैनेजमेंट के तौर पे वो हम उसको फ्यूचर अपकमिंग जो भी जनरेशन आ रही है उसमें भी हम उनके यील्ड का यूटिलाइजेशन कर सकते हैं। मतलब एक पेड़ है, बहुत ज़्यादा वो अच्छी लकड़ी देती है, रेड सैंडलवुड है, तो उसमें हम क्या करेंगे, जो भी हमारा सस्टेनेबल ग्रोथ रहेगा हम उसका यूटिलाइजेशन करते रहेंगे और उनकी नर्सरी भी तैयार कर देंगे, जिससे कि हमारे आगे आने वाले जनरेशन है वो भी उस पेड़ का आनंद ले सके, ठीक है। तो ये कुछ साइलेंट फीचर्स थे 1952 National Forest Policy के। अब इनकी बात करेंगे कि डिफेक्ट क्या था 1952 की जो पॉलिसीज़ थी उसमें कमी क्या-क्या रह गई, क्या कमी रह गई। भाई सब चीज़ में कुछ ना कुछ कमी होता है, तो हर चीज़ में कमी होता है। तो National Forest Policy जो 1952 में आई थी उसमें भी कमी देखने को मिली थी। तो कौन-कौन सी कमी थी उसको देख लेते हैं हम लोग। Defect of National Forest Policy 1952, यहाँ क्या हुआ, tree awareness among the people by publicity by celebrating the Van Mahotsav forest festival, annual Indian tree planting festival occupying a week in the month of July. तो इसका देखिए डिफेक्ट ये था कि हम बहुत ज़्यादा अवेयरनेस जगाएं लोगों को फॉरेस्ट के प्रति कि ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ लगाएं, जिससे कि हम अपने इन्वायरमेंट में जो क्लाइमेटिकल चेंज हो रहा है उसको रोक पाएंगे और हमारे इन्वायरमेंट में बैलेंस बना रहेगा। उसके लिए एक प्रोग्राम चला था वन महोत्सव, जो कि फर्स्ट वीक ऑफ जुलाई में हर साल सेलिब्रेट किया जाता है। इसमें करते क्या हैं हम, एक लार्ज स्केल पे हम प्लांटेशन करते हैं और रिकॉर्ड बनाते हैं। इसमें बहुत स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटी और भी नगर निगम के लोग शामिल होते हैं। प्रोडक्शन वर्सेस कंजर्वेशन, तो एक तरफ प्रोडक्शन की बात हो रही है कि ज़्यादा से ज़्यादा प्रोड्यूस करना, और दूसरी तरफ कंजर्वेशन की बात हो रही है, मतलब उसका संरक्षण करना, उसको बचा के रखना, जिससे कि हम अपकमिंग जनरेशन या हम खुद को ही फ्यूचर में क्या उसका यूटिलाइजेशन कर सके। जैसे कंजर्वेशन का मतलब एक और एग्जांपल है, जैसे कि अगर हम रियल लाइफ एग्जांपल दें तो हमको पता है कि टमाटर के दाम बढ़ेंगे या प्याज के दाम बढ़ेंगे, क्योंकि बहुत तेज़ी से प्याज और टमाटर के दाम बढ़ रहे हैं। तो उस केस में हम क्या किए कि हम थोड़ा सा चालाकी किए, हम एक बोरा प्याज खरीद के रख लिए, और प्याज वैसे भी हमको पता है कि इतना जल्दी सड़ेगा है नहीं, तो हम करते क्या हैं कि हम फ्यूचर प्लानिंग के तहत उस प्याज को रख लिए। अब प्याज का दाम बढ़ भी जाता है तो हमको कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। क्यों? क्योंकि हमने फ्यूचर प्लानिंग पहले से कर चुकी थी प्याज को लेके। ठीक उसी प्रकार हम अगर वन महोत्सव करते हैं तो हम ज़्यादा से ज़्यादा प्लांट लगाते हैं, जिसके कारण आगे आने वाले जनरेशन में उस इन्वायरमेंटल डिसबैलेंस से गुजरना उनको नहीं पड़ेगा। ठीक है, तो कंजर्वेशन, ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ लगाएंगे तो ज़्यादा से ज़्यादा सॉइल का कंजर्वेशन हो पाएगा। Aimed more towards production lead forestry program lead to large scale deforestation. तो ये डिफॉरेस्टेशन को क्या करता है, रोकता है। ठीक है, आगे चलते हैं। Mushrooming of industry. Mushrooming of industries का मतलब क्या है कि हम ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ावा देंगे इंडस्ट्री को, इंडस्ट्रियलाइजेशन की तरफ हम बढ़ेंगे कि ज़्यादा से ज़्यादा जो भी फॉरेस्ट रिलेटेड इंडस्ट्री हैं वो आएँ और अपने प्लांट को लगाएं उस पर्टिकुलर शहर में, जिसके कारण उस शहर का डेवलपमेंट हो सके। ठीक है, अब समझो Sawmills, pulp and paper industry, plywood, veneer, particle board, ठीक है, match split, sport goods and agriculture implement are constructed industry. तो मशरूमिंग ऑफ इंडस्ट्री का मतलब इतने सारे इंडस्ट्रीज़ जो है, जैसे कि मैंने बताया पेपर बोर्ड बनाना, सॉ मिल बनाना, पल्प बनाना, ठीक है, पेपर इंडस्ट्री है पूरी, प्लाईवुड इंडस्ट्री है, मैच स्प्लिट इंडस्ट्री है। इसमें क्या होता है कि हम एक पर्टिकुलर फार्म एरिया पे लार्ज अमाउंट में हम इंडस्ट्री खड़ा कर देते हैं, एक प्रकार की फैक्ट्री खड़ा कर देते हैं जो कि इस पूरे चीज़ों का सप्लाई करते हैं। Moving to the next slide, government versus participatory. तो गवर्नमेंट क्या है, गवर्नमेंट जानते हैं set of rules and guidelines के तहत वो काम करता है अपना और अपना डिसीज़न लेता है, और उस डिसीज़न को सेंट्रल गवर्नमेंट में मानना ही पड़ता है। स्टेट गवर्नमेंट क्या करता है, कुछ डिसीज़न को फॉलो करते हैं अपने अनुसार और कुछ डिसीज़न को ज़रूरी नहीं है कि वो फॉलो करें। तो government, the role of people in managing the forest. तो गवर्नमेंट में क्या है कि रोल ऑफ पीपल, पीपल का क्या रोल है जिससे कि वो फॉरेस्ट को मैनेज कर सके। उसी प्रकार through a participatory mode major drawback. तो पार्टिसिपेट के तौर पे वो क्या करते हैं, forestry जो National Forest Policy है उसमें पार्टिसिपेट करते हैं। मेंटेनेंस ऑफ इकोलॉजिकल बैलेंस, जैसे कि मैंने पहले ही बता दिया कि फॉरेस्ट रहेंगे तो ट्रांसपीरेशन होगा, ट्रांसपीरेशन होगा, फिर इवेपोरेट ट्रांसपीरेशन होगा, फिर वाटर लॉस होके उड़ेगा। तो मतलब ये कॉन्टीन्यूअस प्रोसेस होगा जो कि एक लाइफ साइकिल, वो जो वाटर साइकिल है उसमें बहुत बड़ा रोल अदा करता है। Not considering the ecological balance due to the continuous exploration to meet domestic and industrial need. तो डोमेस्टिक एंड इंडस्ट्रियल नीड को बनाए रखने के लिए क्या करना पड़ता है, फॉरेस्ट का रहना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। Right and concern, not considering the right and concession of the local dwellers. तो राइट एंड कंसर्न को भी लेकर इशू देखने को मिलता है, क्योंकि जो driver, sorry, not considering the rights and concession of the local dwellers. तो जो भी, अ, वहाँ के लोकल ट्राइब्स हैं वो क्या करते हैं, उनको राइट्स होती है, उस उनका मान ये रहता है कि हम, मेरी पूरी ज़िंदगी उस फॉरेस्ट से रिलेटेड जुड़ी हुई है, तो फॉरेस्ट से ये नहीं है कि हम फॉरेस्ट से कटे रहेंगे और फॉरेस्ट का इस्तेमाल नहीं कर सकते। तो मुझे भी राइट्स मिलना चाहिए और कंसर्न होना चाहिए कि हमसे पूछा जाए कि हम फॉरेस्ट में अगर गवर्नमेंट भी कुछ बदलाव करना चाहती है, कोई फैक्ट्री लगाना चाहती है, कुछ खोलना चाहती है, तो वो हम लोग का भी कंसर्न लेगी, जितने भी ट्राइब्स होते हैं उनका कंसर्न लेगी। तो ये भी एक उसमें डिफेक्ट देखने को मिला था National Forest Policy 1952 में।
Forestry education, forestry education का मतलब क्या होता है? Dealt only with the service forestry education and not consider the development of professional forestry education. Forestry education में ये होता है कि ऐसा नहीं है कि हमको प्रो लेवल का forestry एजुकेशन उनको देना है कि फॉरेस्ट की शुरुआत कैसे हुई, ये सब कुछ नहीं, बस उनको ये बताना है कि हम, अ, अपने, अ, काम को लेकर उस काम को कैसे करेंगे। तो उसमें क्या होता है कि कुछ फॉरेस्ट रिलेटेड एक्सपर्ट आते हैं जो कि उनको गाइड करते हैं, उनको समझाते हैं कि हम कैसे फॉरेस्ट के एरिया को बढ़ा सकते हैं और अपने काम को करते करते कैसे हम किसी और चीज़ को भी इंगेज कर सकते हैं। फॉरेस्ट रिसर्च, जैसे कि हम एफ आर आई की बात कर रहे थे, फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट देहरादून में है। Not considered the research outside the forest department, ऐसा नहीं है कि बस फॉरेस्ट डिपार्टमेंट में ही रिसर्च उसमें किया जाता है। Not given any direction and agroforestry land use system to satisfy the demand of the domestic and industry. तो ऐसा कुछ उसमें सेटिस्फाई नहीं किया गया है जिससे कि वो Agroforestry के अंदर लोगों की जो डिमांड है, उस डोमेस्टिक डिमांड है और इंडस्ट्री की, उसको वो फुलफिल कर सके। तो ये सारी चीज़ें थी, ठीक। और बस आज के इस वीडियो में इतना ही, और हम लोग आगे के वीडियो में इसके नेक्स्ट National Forest Policy 1988 की बात करेंगे। इस वीडियो में बस 1952 के बारे में बात की गई है और हमको आशा है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इसको लाइक करिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करिए, इससे हमको मोटिवेशन मिलता है और हम आपके लिए रेगुलर बेसिस पे वीडियो बना के अपलोड करते रहते हैं। तो आप वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखा करिए। अगर कोई डाउट रह जा-, रह जाता है तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। हमारा Agripoo नाम का टेलीग्राम चैनल है और Agripoo नाम का इंस्टाग्राम हैंडल भी है, जिसको आप फॉलो कर सकते हैं। वहाँ agriculture से रिलेटेड शॉर्ट्स डाले जाते हैं जो कि आप जब देखते हैं तो आपको कुछ चीज़ें याद हो जाती है लंबे समय तक। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। Bye bye students.